तो गुड मॉनिंग दोस्तों कैसे आपसे बिलोग बहुत बढ़ी दोस्तों आज ब्लोग की सुरुआती है नाइनक ब्लोग से और आज की वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको लेखे चलूँगा बीरु भाई के पास और बीरु भाई कहा मैं आज आपको गाउं में दिखाता हूं तो वीडियो के साथ पूरा बने रहें अभी आपको मैं आगे का रास्ता दिखाता हूं तो यह जैसे की हाईवे है मेन हाईवे अभी चलते हैं आगे को यह है बागीचा अक्सर ज्यादा इस साइड में भी लेपट निकल के आता है देखिए आप इस रास्ते से भी वीरु भाई के पास पहुंच सकते हैं और इस रास्ते से भी लेकिन अभी हम इस रास्ते से चलेंगे मैं अभी आपको यह पैदल ओला रास्ता बता रहा हूँ कि वीरु भाई के पास किस रास्ते से हम पैदल चलके उनसे मिल सकते हैं अगर अभी वीरु भाई गाड़ी का रास्ता कहीं से दे देते हैं तो वह रास्ता भी मैं आपको जरूर दिखाऊंगा अभी यह पैदल ओला रास्ता है यह गाउं से निकलते हुए लास्ट गाउं के एंडिंग में पहुंचता है यह देखे यह घर मेरा है यह देखे एक रास्ता इस साइट को निकलता है और एक रास्ता यह निकलता है यह अंदर गाउं में जाता है यह रास्ता वीरु भाई के पास जाता है नाइट में अक्सर जादा इस साइट पे इस पोटे डियर सामबर डियर निकल के आते हैं तो उनके पीछे टाइगर लेपरड निकल के आते हैं यह पूरा इस से दर को जंगल है इधर साइट मकान बने हुए यह पूरे धर घर बने हुए और यह रास्ता है पहले पहुंचे के रास्ता ग्राउंड पे यह देखे इस साइट में काफी जाड़िया हो रही हैं बीरु भाई के सस्क्राइबर अक्सर जाता मुझसे पूछा करते हैं कि बीरु भाई कहां हैं? उनका सवाल यही रहता है कि बीरु भाई कहां है तो आज मैं उनके लिए यह बीडियो बना रहा हूं इस बीडियो को पूरा वाच करना और लाइक करना कमेंड करना तो आज मैं आपको दिखाता हूं कि बीरु भाई ने अपना कैसा सैटप बनाया है गाउं के लास्ट और रिवर से साइट में जंगल है यह देखिए यहां ग्राउंड यह ग्राउंड काफी बड़ा है यहां पर बुआ का घर है और यह देखिए इस साइट में भी मोर की कॉल जल रही है यानि कि कुछ भी एने मल सकता साइट में तो यह देखिए यहां है विरुभाय का सेट अप पुरा यह देखिए अब यह कान चल रहा है हाँ पर रेता बजरी खटा किया है इनने यह है विरुभाय का घर हेलो तो दोस्तो फैनली भी रुभाय यहां पर मिल गए है कैसे हो भाई कैसा चलना भी यहां पर आपके सब्सक्राइबर कापी ज़्यादा आ रहे हैं और मुझसे पूछने की बार बार की बीरुभाय कहा है उनसे उनको में रास्ता आज मैंने आपको प्रॉपर वीडियो बन डाल दिया कि रास्ता कहां से निकलता है और कहां को पहुंसता है बीरुभाय के घर पे अब धीरे धीरे करेंगे इसको स्टाट अभी तो बहुत हों की काम में उल्जे हैं उसके बास प्रेटिंग एरिया आपके चाहिए तो सेटफ यहां पर क्या रहेगा तो सेटफ हैं जैसे को आया वक्ति उनको खुदी मैगी बनानी है उनको चुला बनांके देंगे जाना ज और कुछ बोलना चाहते हैं अबने स्सक्राइबर को अगर आप आएं अगर आपको रस्ता मेंता है तो ठीक है नहीं तो मनोज नहीं पर है शौप को बता देगा आपको रस्ता निकालेंगे यहां के लिए तो मैंने वही बताया कि मैंने आभी आपको पैदर चलना रास्ता तो नहीं बताया है कि गाहूंसे किस तरह से निकल की बीरुभाई के पास पहुंचना है अभी तक जहां से गाडियां की अपके चला दिया तो वह भी कुछ एक प्रकार से इसा कमेंट कर रहेते की कि कि शी नहीं मतलब जेलेस फिलों के रास्ता पर हल वाज यह लेकिन पर मैंने उन्हें से बोला कि नहीं अभी वह प्रॉपर खेटी करने के मोट से अन्हें पर हल चला है और बीरु भाई प्रॉपर रास्ता कहीं से निकाल के दिंगे आप लिए पुराना रखता है उसे को करेंगे स्काइब वरन स्कूल चलाइए जाता हूँ लेने के लहरा चाहिए तुभे उठके लगे था इसी में मैंने आवाज सुने था टेक्टर की आवाज चल ले थी सेड में और इसमें क्या-क्या लगाना चाहते हैं और बाहर रहेंगे पेड़ निम्बू के और डाल चिनी के आम तो लगा रहा है आम ला तो हाथी परिशान करेगा तो दोस्तों यह है बीरु भाई का सेट अप पूरा दोस्तों यह बीरु भाई वरन को लेने के लिए अच्छा सेट अप किया है भाई ने यहां देखें फूरी फैंसिंग करें के इसमें चड़के अक्सा ज्यादा बीरु भाई है यहां पर टाइगर देखते हैं चलो अभी यहां से निकलते हैं घर की और तो दोस्तों वीरु भाई को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें सब्स्क्राइब करें फिरन निकलके नाले में आ गए और अभी कुछ समय पहले एक काफी टेस्ट कॉल कर रहे थे अजया झाले में आ गए खाग कि अवीडियो कि वाले में आ गए दो समय वाले में आ खाग करें एक काफी हैं अाम बढ़ जाम वढ़ दें यादट ओर से लग बेंट तराखो झाल झाल यह देखिए यहाँ पर लंगूर भी हैं और इस्पॉर्टे डियर भी हैं कुछ समय पहले जब यहाँ पर कॉल चल रहे थी तो यह काफी तेज आवास करे थे और जब तक मैं यहाँ पर पहुचा तब तक का मामला सांत हो चुका था यह देखिए अभी भी लंगूर और स्पॉर्टे डियर हैं यहाँ पर लेकिन यह नॉर्मल भी हैं और अलेट होते भी चल रहे हैं यानि कि इनको एहसास है कि इस साइड में टाइगर है यह हुआ। यह हुआ तो दोस्तों मैं अपने शौप पे आ गया भाई की घर से निकल के और काफी अच्छा अंतिजाम किया है भाई ने वहाँ पे आने वाले टैम पे काफी अच्छा ग्रो कर लेगा भाई वहाँ पे और मैं जब अपने शौप पे पहुँचा तो आगे वह है छोटा पुनुद नाला सामने में और उस साइड से आज टैगर ने करा है क्रोस नाला जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि बैल पे अटैक किया था टैगर ने उस जगव पे तो वह टैगर अभी भी उस बैल के चक्कर में इधर अधर घूम रहा है क्योंकि उसके मुह से वह छूटा है और बैल तो आज उसकी डैट हो चुकी है यानि कि बैल मर चुका है जब मैं वहाँ पे पहुचा यानि कि पनुद नाले पे छोटा पनुद नाले पे तो टैगर ने वह नाला क्रोस कर लिया था कापी स्पोटी डियर और लंगूर थे वहाँ पे कापी वह एलेड भी थे और नॉर्मल भी चल रहे थे यानि कि टैगर इस साइट को मूब कर रहा था इस साइट को मूब करते करते वह यह साल्प फोरिष्ट है उसने मूब कर रहा लास्ट में बड़ा पनुद नाले से जहां पे कि अक्सर ज्यादा टैगर रोड क्रोस करता है दोस्तों यह अभी आगे से आ रहे हैं और यह अच्छा कुरे वे काशिक सब्सक्राइब कारे देया और यह अच्छा काश сок Safety कि टैए और यह उपर साके बता रहें कि एकात वाले पर धा जबाता मारता ता ताई तो दोस्तों जैसे कि बाइक वाले ने मुझे बताया कि एक बाइक वाले पे टाइगर ना हमला कर दिया तो मुझे तो ऐसा लगता है सायद वो टाइगर ने रूड क्रॉस किया हो उसका और बाइक वाले का आमना सामना हो चुका हो टाइगर भी मूब कर रहा होगा नाला क्रोस करने के लिए और वो भी रोड क्रोस रोड पे चल रहा होगा बाइक वाला और उन दोनों का मुट भेट यानि कि आमना सामना हो चुका हो तो हर कोई यही कह रहा है कि बाइक पे जपटा मार लेता तो अभी कंफर्म तो पता नहीं चला है बस इतना पता चला है कि बाइक वाले पे जपटा मार लेता है और बाइक वाला आगे पहाड को चला गया है तो कैसी लगी मेरी यह वीडियो हो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें मिलते हैं नाइस्ट वीडियो में